दर्शुक नमस्कार वेनेस न्यूज लाइब में आप सभी का स्वागत हैं भारत पाकिस्तान का आमना सामना 27 सितंबर को प्यम मोदी और इम्रान खान का संबोधन सेयुद राश्ट्र महासभा में भारत पाकिस्तान एकी तीन आमने सामने होगी प्यम मोदी 27 सितंबर को सेयुद राश्ट्र महासभा को संबोधित करेगे और इसके कुछ घंडों के बाद ही पाकिस्तानी प्यम इम्रान खान भी यूएन जीये को संबोधित करेगे पाकिस्तान की पहली महिला एस्ट्रोनॉट ने की इस्ट्रो की तारी पाकिस्तान की पहली महिला एस्ट्रोनॉट न मीरा सरीम ने भारत्य अंतरिश एजेंसी इस्ट्रो को चंद्रायन 2 के लिए बधाई दी है उन्होंने बदाई देते हुए कहा है कि इसरों को मिशन चंद्रायन दो के लिए बदाई कश्मीर मुद्दे पर चीन ने पाकिस्तान के सूर में मिलाया सूर चीन की विदेश मंत्री वांगी एक दीन की यात्रा पर पाकिस्तान पोचे यह चीन का कहना है कि वह किसी भी तरह की किसी भी एक पक्षिय कारवाई का विरोत करता है और कश्मीर मुद्धिशान्ति सुलजाया जाना चाहिए सेयुगत राश्ट्र मानवादिकार प्रमुख ने कश्मीरियों को लेकर कही ये बाद सेयुक्तर राष्ट्र मानवादिकार प्रमो मिथिल पैश्रेट में सोंवार को दोनों देशों से यहां सुनिशित करने को कहा कि कश्मीर के लोगों के मानवादिकार का सम्मान और रक्षा की जाए MNS News Live की खबरे देखने के लिए आज ये Play Store से MNS NTF डाउनलोड कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए धन्यवाद